नमेश्कार दोस्तों, Welcome to Exploring Things in a Round दोस्तों आज मैं आपके साथ मेगी बनाने की बहुती सरल तरीके से मेगी बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों हमारे पास यहाँ पर मेगी बनाने के लिए जो समाने में वह से आपको दिखाती हूँ इती हम पस्टित करें किह थाफ़ा से लताला सी में में यह एक पानी आपार अपर विधी के सब्सक्राइब के साथाइन इसक्ट? अब कामि Κशन ममें चभी दोटा मकमनेश Чटकी वह राल मिर्ष हुआ से पक्रण नमक कर वीसिरेंぎ जीरे हैं तो सबसे पहले मैंने गाइस पर गढ़ाई को चढ़ा दिया है, मैं गास आउन कर दिया हैं, अब मैं इसमे डालूंगी नमेस्टरेड आईल, इसमे गरम होगे देते हैं तो दोस्तो कढ़ाई गरम हो चुकी है, अब मैं इसमें आल डालती हूं बहुत ही थोड़ा सा ओयल हमें डालना है लबक सिर्फ दो चम्मच यह ओयल होगा अब मैं इसमें जीरा डालूंगी दोस्तों आप सब मैंगी तो बनाते ही होंगे सबका अपना अलग तरीका होता है तो दोस्तों अगर आपको मेरे तरीके से बनाई हुई मैंगी अच्छी लगती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा दोस्तों और फैमली के साथ शेयर कीजेगा और हाँ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजेगा देखिए मेरा जीरा अब हो चुका है अब मैं इसमें डाल ती हूँ मेरा फेवरिट टमाटेज दोस्तों ये टमाटर में पानी छूट रहा है ये मस्सोतीगा कि इतना सारा जो दिख्राइब को सारा तेल है तेल मैंने आपके सामने ही बहुत थोड़ा सा डाला है और अब मैं इसमें अपने और मसाले और सब्सक्राइब आइड कर दूंगी उसके बाद इसको थोड़ा सा सौट होने के लिए थोड़ दूंगी तो मैंने इसमें ग्रीन पीज, कैप्टिकम और कॉर्ण को भी एड़ कर दिया है अब मैं इसे थोड़ा सा सौट होने के लिए फ्लो फ्लेम पे धटकर छोड़ दूंगी बस दो मिनट के लिए तो दूस्तों अल्मोस्ट दो मिनट हो गया है, तो यह देखिए हमारे मसाले लगबग पक चुके हैं सब्ली तरीके से पक गया है पता है दोस्तों इस समय रात किस डेड़ बज रहा है मेरे हस्बिन ने बोला कि मैगी खाने कामन कर रहा है लेकिन सिंपल तरीके से बना के लाना ज़्यादा महनत मत करना तो मैंने बोला कि मटर तो छिला हुआ रखा है मेरे पास कुछ बेबी कॉन भी रखे हुए है सौरी कॉन रखे हुए है बस टमाटो और सिमला मिच को कट करना होगा उन्होंने का हाँ भाई जाओ बनाओ तुम तो अपने ही स्टाइल से बनाओगी तुमको चाहे जो बोला जाए तो दोस्तो मेरे लिए यही सिम्पल स्टाइल है ज्यादा इसमें मुझे नहीं लगता कि मैने कुछ ज्यादा महनत की है थोड़ा सा पाई डालूंगी मसाले मैंने एड कर दी है आपने देखा और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी एड कर दिया मैंने अब थोड़ा मसाला पकाने के लिए मीडियम फ्लेम पे मीडियम फ्लेम पे इसको एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं तो दोस्तों लगभग एक मिनट हो गया है और अब मैं इसमें में इंग्रेडियन्ट यानि मैगी मसाला आइड करती हूँ दोस्तों यह मैगी मसाला भुना हुआ होता है तो इसको बहुत ज़्यादा पकाने की जरूरत नहीं पड़ती है तो इसको अब मैंने एड कर दिया है वाव इसकी खुष्पू बहुत अच्छी लगती है मुझे देखे पूरी तरीके से कलरी चेंज हो जाता है इसको डालते ही तो दोस्तों अब मैं इसमें पानी डालूंगी अब मैंने इसमें पानी आड कर दिया है और अब इस पानी को उबाल आने लगेगा तब मैं इसमें अपने नूडल्स को आड करूंगी तो दोस्तों देखिए अब पानी में पूरी तरीके से बहुत अच्छी तरीके से उबा अब मैं अपने नूडल्स को इसमें एड कर देती हूँ। नूडल्स को इसमें एड कर दिया है। और इस तरह से बार-बार हिलाते हुए चाहता कि फूरी तरीके से गल जाए। चाहें तो आप टोड की भी डाल सकते हैं। लेकिन मैंने एक हाथ से कैमरा होल्ड किया हुआ है तो यह मैं दुनों हाथ का यूज नहीं कर पा रही हूँ। तो इस तरह से मैं तोड दे रही हूँ। बहुत सौफ्ट होदा टूट जाता है। तो यह देखिए। वाउ। देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। खाने में भी अच्छा ही होगा। अभी मैं हस्बेंट से पुछती हूँ तो बताएंगे। दोस्तों अगर आप लोग भी मैगी खाने के शौकीन है तो एक बार इस तरीके से भी बना के देखिएगा। और हां मुझे अपने कमेंट करके जरू बताइएगा कि मेरा यह तरीक आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो वह बताइएगा, अगर नहीं अच्छा लगा तो वह ही बताइएगा। अगर कुछ बुराई होगी तो वह ही बताइएगा। मैं पूरी तरीके से रेडी हूँ आपके वीव समझने के लिए, सुनने के लिए। तो अब मैं इसे सर्व करती हूँ और आपको दिखाती हूँ तो दोस्तो मैंने गर्मा गरम मैगी को सर्व कर दिया है देखिए देखने में कितनी लाजवाब लग रही है और इसे और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा हलदी राम भुजिया को ऐसे डाल देती हूँ तक कि इसका क्रंची स्वाग और भी मैगी को स्वाबिस्ट बना दे तो तयार है हमारा मैगी अगर आपको भी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजेगा थैंक्यू फ्रेंड्स थैंक्स पर वाचिंग